वन में महाराज पांडू और महाराणी मादरी का निदन हो गया है महाराज आसम मुखाव नहीं महामहिम नहीं जीवन और मृत्यू के चक्र से केवल आप सुरक्षित रह पाए हैं सामान्य मनुष्य नहीं महाराणी मादरी ने अपने प्राण त्याग दिये हैं महामहिम महाराणी कुंती और पांडव वन में अकेले हैं बड़ा कठिन हो जाएगा महाराणी कुंती और उनके पुत्रों का जीवन हस्तिनापूर का युवराज बन में अकेला नहीं रहेगा उसे शीगर ही हस्तिनापूर लाने का प्रबंद किया जाएगा प्रबंद के टाने के रहेगा क का उपजक प्रसक्र बनम प्रस्तिनाप्ष्ट अए्भावार के लिपरा टुटीजे तो है शो तुम स्वास्त तो हो ना चार लड्डू खाकर आप स्वास्त महीं रह सकते मैंने दू दस पोड़े खाये है मैं किस प्रकार स्वास्त रहूंगा हाँ द्राता श्री लीप लगा रहे हो या थुछा उतार रहे हो मुझे श्रमा कर देना स्वान चलो, अपने प्रादा श्री को शमा मांगने का अफसर भी दे दिया मैंने, तो आप स्वस्त रह सकते हैं ना प्रादा श्री, शौन, मेरे कारण तुम्हारी ये स्थिति हुई है, अभ्यास है मुझे प्रादा श्री, आपके कारण बालपन से मुझे मार पड़ी है, इन्थो कोई समस्या नहीं, मेरे सारे घाओं का पुरसकार आप एक साथ दे देना, क्या पुरसकार के इच्छा है, शौन, रित्वी के किसी कोने पर, एक ऐसा स्थान अवश्य निर्मित करना, जहां नीची चाथ के लोगों को कोड़े ना खाने पड़ू, और वहां मेरे लिए एक एक बड़ा सा भ़वन निर्मित करना, मैं बच्चन देता हूँ शौन, तुम्हारी इच्छा अवश्य पून करूँ, तुम्हारे एक एक रख्त बिंदुक का प्रतिशोद लूँगा, मैं। किससे प्रतिशोद लोगे करें। सबसे, किन्तु सर्व प्रत्थम प्रतिशोद लूँगा, महामहिन भीश्मस है। वसंथ पंचमी के मौत सब में, विश्व की कोई शक्ती मेरे नेने मेरे परिवर्तन नहीं आ सकते। किससे प्रतिशोद लूँगा, मैं असकते। किससे प्रतिशोद लूँगा, मैं विश्मस है। झाल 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 सियासर पर उने वाले महराज विराजमान है युवराज दुरियोधन की युवराज दुरियोधन की युवराज दुरियोधन की युवराज दुरियोधन की युवराज दुरियोधन कि यदि इस घटना के समाचार भिश्म और विदुर को मिल गया है तो तुम्हें दंड अवश्य मिलेगा उत्र इस सिंगहसन पर तुम्हारा अधिकार नहीं न आज नहीं है मामा श्री किन्तु कल अवश्य सियासन मेरा ही होगा स्वपन देखने वाला सुख पाता है और सत्य देखने वाला सफलता पाता है तात परिया तात परिया यह है पुत्र कि तुम्हारा स्वपन है कि तुम यू राज हो किन्तु सत्य यह है कि भीश्म और विदुर उस पांडू पुत्र युदिश्टीर को ही यू राज बनाएंगे और जब तक भीश्म जीवित है तब तक तुम हस्तिनापूर के सिंघासन पर विराजमान नहीं हो सकते किन्तु भीश्म पिताम को इच्छा मृत्य का वर्दान है उनकी मृत्य होना असंभव है आए अधिया उत्तम पुत्र अधिया उत्तम किन्तु पांडू पुत्रो को तो ऐसा कोई वर्दान प्राप्त नहीं है ना पुत्र पुत्र अधिरत महोदे, ये औशदी शौन के गहोपे लगा दिजेगा अधिरत महोदे, आपके लिए महामहिम का आदेश है आपको शिग्रही महामंत्री विदुर जी को वन में लेकर जाना है वन में? समाचार प्राप्त हुआ है, महराज पांडु का निधन हो गया है आपको जाकर राजकुमारों और महारानी कुंती को हस्तिना पुर लाने का आदेश है महारानी कुंती, हस्तिना पुरा रहे यदि ये बालक राजकुमारी की आँखों के सामने रहा तो शिग्रही वो लोकलाज की चिंता त्याकर इसे अपना लेंगी और बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा महाराज और राजकुमारी पर लांचन लगेगा इसलिए इस बालक का राजकुमारी से तूर और गुप त्रहना अनिवार्य है इसी कारण में इसकी रक्षा का उत्तरदायत पर आपको सौंप रही हूँ भगवान ने राजकुमारी को आश्वासन दिया था कि वो सदैव अपने पुत्र की रक्षा करेंगे यही कारण है कि इस बालक के पास दिव्य कवच तथा कुंडल है शमा कीजे भगवान सुर्य नरायन किन्तो आप ही का दिया गया हुआ कवच आपके पुत्र का सबसे बड़ा शत्रू बन गया है शोन शोन बैठने का प्रेतन तो करो नहीं प्रादाश्री अब मैं एक वर्ष तक नहीं बैठूँगा शोन बहुत पीड़ा हो रही है शोन तुम एक वर्ष तक कैसे पढ़े रह सकते हो वसंद पंचमी केवल एक मास के पश्चात है मेरी परिक्षा दिखने नहीं आओगे यदि तुमारे पुत्र को असंद दोश पर कोई अंकुष नहीं अधिरत तुम्हें उसका त्याग करना होगा पसंद पंचमी के दिन कोई परिक्षा नहीं होगी किन्तु परिक्षा करने का निर्णा है तो आपके महा महीम ने स्वैम किया थपता श्री और उस दिन परिक्षा में सफल ना होने के तुम्हारी योजना ये भी जानता होगा जीवन में सार्थी बनने की ही इच्छा नहीं मेरी क्या बनना है तुम्हें धनुदारी तु बन नहीं पाओगे जीवन बर विद्रों करते रहोगे जीवन बर तुम्हारी माता को चिंता करवाओगे क्या तुम्हारे पिता को जीवन बर शमा याश्र करी पड़ेगी तुम्हारे भाए को जीवन बर दंद भोगने पड़ेंगे यह योजना है तुम्हारी चिंता करने वाली शमा मांगने वाली और दंड देने वाली परंपराओं को तोड़ने की योजना है तो तुम्हारी ऐसी योजनाओं को लेकर तुम्हें हसनापुर का जाक करना होगा करण अब तुम्हारा यहां कोई स्थान नहीं है आरिया यह क्या कह रहे हैं आप उचित कह रहा हूं रादाप माता सरसुदी भी वडवानल लांकी दिव्यगनी का ताप नहीं सहपाई थी माता गंगा भी शिप के फुतर का ताप नहीं सहपाई थी हम तो सामाने मनुश्य है रादा कब तक इसकी दिविता का भाद संभालते रहेंगे बहुत भोग रही है बहुत सही है रादाश्री के हाथ कटे हम विस्तापित हुए मुझे बृत्य डंड बिला और अब अब यह अब इस समाज में तुम्हारे लिए कोई स्थान नहीं है तुम्हारे ताउ के पास वान में ही तुम्हार अस्थान है नहीं नहीं आरिया अब ऐसा नहीं कर सकते हैं अब मेरे पुत्र को इस तरह निश्कासित नहीं कर सकते हैं मैं वचन देती हूँ कर्ण ऐसा कुछ नहीं करेगा ना दनुश उठाएगा और ना शत्रियों के साथ संगाश करेगा मैं मैं वचन देती हू आरिया कर्ण कर्ण अपने पिता को वचन दो कर्ण कर्ण वचन दो अपने पिता को वचन दो नहीं राधा, नहीं, मुझे विश्वास नहीं है अगनी कभी ये प्रण नहीं लेगी, कि वो लख़ी का पोजन नहीं करेगा करण किस प्रकार अपनी दिविता को ठक कर रख सकता है उच्छित यही होगा राधा कि करण अपना जीवन अब पन में जाकर जाए मैं महाराणी कुंती और उनके पुत्रों को लेने जा रहा हूँ मेरा आधेश एकर, मेरे लोटने से पूर्व, तुम हस्तिनपूर त्याग कर चले जाओ तुम है तुम है गंधार राज शकुनी तुम है तुम है तुम है तुम है तुम हैं युम है टाए युम है मामा श्री, आपने तो कहा था कि हम किसी भायानक योद्धा से साहित अप्राप्त करने आए है, ये ना तो भायानक प्रतीत हो रहा है, और नहीं योद्धा जो योद्धा बल्वान प्रतीत ना हो, वहीं तो सक्य में भाय का कारण होता है, पुत्र ये, ये है अगनी पर्ण आप चेशता मत कीजे मामा श्री आव अगनी पर्ण मामा श्री को अपना सत्य प्रकाट करो, यूद्धार मुच्छे यूद्धार मुच्छे राजकुमार दुर्योधन केवल मनश अंकार के लिए युद्ध करते हैं, राक्षस्तो केवल मुल्ल के लिए युद्ध करते हैं, मुल्ल के लिए क्या मेरा मुल्ल आप चुका पाएंगे गांधार राज अवश्य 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 अगनीपर्व अवश्य प्रति दिल गांधार से एक चक्र एक रत भर भोजन तुम्हारे और तुम्हारे भाताश्री के लिए पहुचा दिया जाएगा किन्तु पांडू पुत्रों की मृत्यू इतनी सरल नहीं होगी ध्यान रहे अगनीपर्व अगनीपर्व के लिए किसी भी मनुष्य की मृत्यू सरल है जाहो पांडू पुत्र ही क्यों नहीं हो पांडव साधारन मनुष्य नहीं अगनीपर्व पिरे गुप्त चरोने मुझे कुछ समय पुरू एक घटना की विशय में कहा था उन पांचों में सबसे बलवान है भीम जो अपने मुष्टिका की एक प्रहार से शीला तोड़ सकता है नकुल उन पांचों में सबसे चपल है विचारों की गती से उसकी तलवार घूंती है सहदेव की परशु को देखकर स्वयम भगवान परशुराम का स्मरण हो आता है सबसे जेश्ट युदिष्टिर का भाला शब्द वेदी है किन्तु सबसे भयानक है कुंती पुत्र अर्जुन आता है पुम्री क्या जब तूरत अल्याँ बर्दों में तुर्लभा समहा घर्जुन जदेखकर अल्गुनमें दूर शुन हाँ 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 है पैमी शारणने के निकट एक काउ में जब नागों का आक्रमन हो था तब इनी पांच भाईयों ने प्रतिकार किया हाँ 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